नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों, आपने देखा होगा पिछले लास्ट मंथ में काफ़ी सारे बैंकों की हम लोगों ने बात करी और काफ़ी सारे बैंकों में आपको मोमेंटम देखने को मिला है अकॉर्डिंग टू द रिजल्ट, और काफ़ी अच्छे आप लोगों ने मुनाफे भी कमाए। जिस तरीके से निफ्टी बैंक ने परफॉर्मेंस दी थी बैक टू बैक, उससे पहले ही 10 डेज 12 डेज बिफोर आपको स्टॉक्स प्रोवाइड कर दिए गए थे और देन आफ्टर दैट अगर आप देखेंगे तो मोमेंटम काफ़ी अच्छे आए। बट स्टिल मैं बोलता रहता हूँ कि देखिएगा शॉर्ट टर्म मोमेंटम तो बहुत ही देखिएगा कम सिनेरियो के लिए होता है और आपको पता है कि उसमें आप थोड़ा सा रिस्क भी ले सकते हो और थोड़ा सा देखिएगा स्टॉप लॉस भी मेंटेन करके मनी मैनेजमेंट भी कर सकते हो। बट जब आती है लॉन्ग टर्म की बात, यानी कि जब आप चाहते हो कि कंपनी बैंक पैसा बना के दे और इस पर्टिकुलर बैंक को मैंने चूज़ किया है और इसी पर्टिकुलर बैंक के साथ मैं कंटिन्यू करूंगा, तो वहां पर फंडामेंटल बहुत ही मायने रखते हैं। और जो लोग ऐसे समय में, यानी कि तब इन बैंकों में क्या करते हैं, लॉस मेकिंग बैंकों में, या फिर अगर आप देखेंगे कि रिस्क जिनकी एसेट क्वालिटी में ज़्यादा है उनमें अपना पैसा निवेश करते हैं, तो वो बहुत दिक्कत की बात है, क्योंकि बैंकों को फ्लॉप होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। यानी कि अगर आप बात करेंगे प्राइवेट बैंक्स को फ्लॉप होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और ऐसे बैंक बहुत ज़्यादा कैपिटल को ख़राब करते हैं। तो आज बात करेंगे कि ऐसे ही पर्टिकुलर बैंक की जिसके देखिएगा ड्रॉबैक कॉन्टीन्यू है। अगर आप चेकआउट करेंगे तो इनमें लगातार आपको कॉन्टिन्यूशन में देखिएगा, ड्रॉबैक देखने को मिल रहे हैं, फॉल देखने को मिल रहा है और मंडे को यहाँ पर हो सकता है आपको लोअर सर्किट भी देखने को मिले। तो ऐसी क्या बड़ी वजह है ये आप जान लीजिए। लेकिन सबसे पहले अनाउंसमेंट करूंगा कि आप सभी को पता है कि हम आपको प्रोवाइड करते हैं F N O stock. F N O stock भी आपको, आपको वीकली बेसिस पे प्राइस सेक्शन में प्रोवाइड किए जाएंगे टेलीग्राम चैनल पे। तो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट चैनल है, जाके ज्वाइन करिए। तो दोस्तों सबसे पहले देखिएगा बात जो कर रहे हैं वो बैंक, मैंने कई बार बताया भी है और ऐसे बैंकों से मैं कहता हूं कि आपको दूरी बना के रखनी चाहिए, क्योंकि सबसे पहले जब भी आप किसी भी बैंक को सेलेक्ट करते हैं तो आपको दो टाइम फ्रेम बनाने पड़ते हैं, एक शॉर्ट टर्म का टाइम फ्रेम और एक लॉन्ग टर्म का टाइम फ्रेम। अगर आप उस स्टॉक को टाइम फ्रेम के हिसाब से देखिएगा मैनेज कर रहे हैं तो शॉर्ट टर्म में आप थोड़ा रिस्क ले सकते हैं, यानी कि थोड़े बैंक रिस्की हैं, एसेट क्वालिटी थोड़ा वीक है, बैलेंस शीट वीक है, एनपीए बढ़ रहे हैं, ग्रॉस एनपीए बढ़ रहे हैं, लेकिन वहां पर आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना होता है। फिर आती है बात लॉन्ग टर्म की, तो लॉन्ग टर्म में कभी भी रिस्क वाले बैंकों में आपको पैसा नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एसेट क्वालिटी अब कोविड के बाद से बहुत तेजी से देखिएगा विंडो ड्रेसिंग चल रही है, अच्छे से अच्छे बैंक भी विंडो ड्रेसिंग कर रहे हैं, तो आप जान ही नहीं पाएंगे कि बैंक देखिएगा अच्छा खासा परफॉर्म कर रहा था, अचानक से आपको ड्रॉबैक देखने को मिलेगा, अचानक से ड्रॉबैक देखने को मिलेगा और वो पेन क्रिएट कर देगा। तो लॉन्ग टर्म में केवल फंडामेंटल स्टॉक्स के साथ जाइए, फंडामेंटल बैंक्स के साथ जाइए जिनकी एसेट क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। तो धनलक्ष्मी बैंक में भी देखिएगा बहुत सारे लोग लॉन्ग टर्म बेसिस पे बने हुए हैं कि ये स्टॉक 15 का 18 हो जाएगा, 18 का 20 हो जाएगा, 22 हो जाएगा।
तो उन लोगों को मैं बताना चाहता हूं इस स्टॉक के फंडामेंटल किस तरीके के हैं और किस तरीके से ये अपनी देखिएगा ग्रोथ रेट को कम करते चले जा रहे हैं। बैक टू बैक अगर आप चेक करेंगे तो यहाँ पर कम करते चले जा रहे हैं। और धनलक्ष्मी बैंक का देखिएगा क्वार्टर का रिजल्ट आपको देखने को मिला है, ये देखिए लास्ट फ्राइडे को रात में आया है। और आपको अगर यहाँ पे चेकआउट करेंगे तो प्रॉफिट डिक्लाइन होकर 74% कम हुए हैं, थोड़े बहुत नहीं कम हुए हैं। और इस सिनेरियो में हुए हैं जहां पर आपने देखा होगा कि जिन बैंकों ने वीक रिजल्ट दिए हैं, जहां पे निफ्टी बैंक भाग रहा था, जिन बैंकों ने वीक रिजल्ट दिए हैं उनको मार्केट ने पनिश किया है। और आप यहाँ पे देखेंगे कि सबसे पहले तो इनके प्रॉफिट क्या हुए हैं, डिक्लाइन हुए हैं, वो भी 74% से। दूसरी चीज़ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो बैड एसेट हैं, बैड लोन्स हैं, उसमें भी पेन देखने को मिल रहा है बैलेंस शीट में। तो ये चीज़ कहीं से भी बेहतर नहीं है किसी भी बैंक के लिए, इसीलिए प्रॉपर गाइडेंस आपको प्रोवाइड किया जाता है। Dhanlaxmi bank on Friday reported a nearly 74% plunge in its net profit. और अगर आप देखेंगे तो प्रोविजन भी देखिएगा काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। प्रोविजन क्यों बढ़ गए हैं? क्योंकि बैड लोन की जो सिचुएशन है वो ज़्यादा एक्सपेक्टेड है कि रिकवरी नहीं कर पाएंगे। बड़े से बड़े बैंक, अच्छे बैंक भी रिकवरी करने में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। तो ये तो फिर भी वीक बैंक है, आप जानते हैं ये लोग रिस्क ज़्यादा ले लेते हैं, कॉर्पोरेट को अच्छा लोन दे देते हैं और उसके बाद क्या होता है, जब रिकवरी नहीं होती है तो ये पेन में आ जाते हैं, इनकी बैलेंस शीट में सीधा सीधा वो असर देखने को मिलता है। तो सेम सिनेरियो आपको देखने को मिल रहा है धनलक्ष्मी बैंक में। पिछले अगर आप देखेंगे साल इसी क्वार्टर में इनको 14 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा प्रॉफिट हुआ था। पिछले साल देखिएगा स्थिति इससे ज़्यादा वॉस थी, अगर आप चेकआउट करेंगे इससे ज़्यादा खराब स्थिति थी, लेकिन इस बार अगर आप देखेंगे तो वही चीज़ घट के कितनी हो गई है, 3 करोड़ के आसपास हो चुकी है। तो एक अच्छा बैंक था, ये छोटा मोटा बैंक नहीं था, ये बड़ा बैंक था, बट स्टिल अगर आप देखेंगे तो ये बैंक अब अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। अब आपको सेकंड चीज़ क्या देखनी होती है, आपने देखिएगा प्रॉफिट तो देख लिए, अब बात करते हैं टोटल इनकम की। तो टोटल इनकम में नॉमिनल इंक्रीमेंट देखने को मिला है, इसको कहीं से भी कंसीडर नहीं किया जा सकता। अगर आप देखेंगे नॉमिनल इंक्रीमेंट आपको देखने को मिल रहा है, लाइक देखिएगा कि यहाँ पर कि यहाँ पर जो आपकी टोटल इनकम है वो देखिएगा 249 करोड़ से हो गई है 266 करोड़ का। तो इसको देखिएगा इतना ज़्यादा वैल्यू नहीं देंगे। आपको सबसे पहले देखनी है कि बैंक पैसा कहाँ से कमाता है। तो बैंक पैसा कमाता है इंटरेस्ट इनकम से। तो इंटरेस्ट इनकम अगर आप चेकआउट करेंगे तो यहाँ पर इंटरेस्ट इनकम आपको देखने को मिलेगी वो डाउन हुई है। इंटरेस्ट इनकम में downfall, it means core revenue में डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। सेकेंड चीज़ अगर आप देखेंगे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको पता है कि यहाँ पर जो पर्टिकुलर अदर इनकम है was higher, uh, at rupees three seven crore as against five crore. यहाँ पे अदर इनकम है लेकिन ये पता नहीं कहाँ से आई है। हमें बैंक में इन्वेस्टमेंट करा है, बैंक में इन्वेस्टमेंट करा है तो आप बैंक के पैसे को देखोगे तो बैंक के पैसे की इनकम क्या होती है, इंटरेस्ट इनकम, वो तो डाउन हुई है, अदर इनकम से हमें कोई भी मतलब नहीं है। अब बात करेंगे प्रोविजन की, तो provision for bad loans and the contingencies for the reported quarter rose to rupees twenty crore, twenty two crore. ये कितना हो गया है, तकरीबन तकरीबन अगर आप देखेंगे 5 टाइम्स। आप समझ सकते हैं ऐसे बैंक जहां पे पहले से पैन पेन चल रहा है उसके प्रोविजन को कितना बढ़ा दिया जाए, 5 गुना बढ़ा दिया जाए। It means they are expecting a upcoming quarter, यानी कि जो अपकमिंग क्वार्टर होगा वो भी खराब आ सकते हैं, क्योंकि बैड लोन्स बहुत ज़्यादा हैं, उसके लिए प्रोविजन काफ़ी ज़्यादा क्रिएट किया जा रहा है। आगे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है एनपीए। तो एनपीए भी देखिएगा कितने से बढ़ा है, 8% के आसपास से, 8.6%, कहीं से भी अच्छा नहीं है। अगर आप देखेंगे gross advances of the September 30 from 6.36%, यहाँ पे आप देखेंगे तो आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा इंक्रीमेंट है। और अगर आप देखेंगे ग्रॉस एनपीए डाउन हुए हैं कितने, compare to 9.27% in June 2022, uh, 21। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे the gross NPA were worth rupees 604 crore up from 448 crore. तो देखिएगा जो ग्रॉस एनपीए है उनमें कितना बड़ा इंक्रीमेंट है आप देख सकते हैं। तो पहले तो क्या हुआ कि इनकी इनकम खराब है, नेट इंटरेस्ट इनकम खराब आ रहा है, प्रोविजन बढ़ रहे हैं, बैड लोन्स रिकवर नहीं हो रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें शो करती हैं एसेट क्वालिटी पे। एसेट क्वालिटी पे सीधा सीधा इंपैक्ट पड़ेगा। बैंक अभी देखिएगा बहुत सारी चीज़ें हिडन भी रख रहा होगा, क्योंकि आपको पता है जब इतने ज़्यादा दिक्कत बैंक में देखने को मिलती है तो कई सारी चीज़ें हिडन भी रखी जाती हैं। नेट एनपीए जो बिल्कुल देखिएगा सीधा सीधा इंपैक्ट करता है बैलेंस शीट को, वो भी अगर आप देखेंगे, अ, 4.92% देखने को मिल रहा है, जो कि था 1.6%। 1.6 से देखिएगा कितना बड़ा इंक्रीमेंट है। तो पूरी तरीके से क्लैरिफाई हो रहा है कि इनके जो पर्टिकुलर ये क्वार्टर हैं वो भी अच्छे नहीं हैं और आने वाले क्वार्टर भी ख़राब हो सकते हैं। तो ऐसे बैंक में आपको लॉन्ग टर्म बना रहना चाहिए। आपसे मैं जवाब चाहता हूं, क्योंकि आप ज़्यादा समझदार हैं, क्योंकि अगर आप लर्निंग कर रहे हैं तो लर्निंग आपको प्रॉपर करनी पड़ती है, बिजनेस मॉडल को समझना पड़ता है। तो बिजनेस मॉडल अगर आप यहाँ पे समझते हैं तो आप देख सकते हैं कि एनपीए यहाँ पर आपके बढ़ गए हैं और आपके देखिएगा समथिंग अगर आप देखेंगे नेट एनपीए जो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है उसमें भी बड़ा इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। बैड लोन भी कहीं से दिक्कत, अ, कर रहे हैं। और ये बैंक अगर आप देखेंगे तो दो सौ रुपये का बैंक था, कितना था, दो सौ रुपये का बैंक था, और कॉन्टिन्यू देखिएगा कैसे पैसा खराब किया है। यानी कि सेम सिनेरियो यहाँ पे कोई भी देखिएगा शेयर होल्डर का पैसा नहीं बना है, केवल देखिएगा लालच में आपने बैंक को ले लिया, आप शॉर्ट टर्म में एग्जिट कर लेते हो, चलिए वो तो रिस्क फैक्टर हो गया। लेकिन अगर आपने इसको दो रुपए पे, सॉरी इसको आपने दस रुपए पे, पंद्रह रुपए पे, बीस रुपए पे, चालीस रुपए पे, पचास रुपए पे ये सोच के लिया था कि ये स्टॉक अब परफॉर्म करेगा, परफॉर्म करेगा, तो आप अभी भी इसमें स्टक हैं। और बैंकों में इतना ज़्यादा कंपटीशन है कि उनको ख़राब होने में टाइम नहीं लगता।
पास्ट वन ईयर की बात करेंगे तो बीस रुपए का लेवल ही स्टॉक ने नहीं तोड़ा है। अगर आप देखेंगे यानी कि बीस रुपए से ऊपर का भाव है तो आपको कोई भी रिटर्न जनरेट नहीं हुआ है। और आगे अगर बात करेंगे तो पिछले एक हफ्ते से, पिछले एक महीने से सत्रह रुपए से लगातार स्टॉक गिर रहा है। तो एक्सपेक्टेशन क्या की जा रही थी, जब ये बढ़ रहा था तब तो निफ्टी बैंक बहुत अप था, चालीस हज़ार के पार था। अब अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर रिजल्ट भी ख़राब आ चुके हैं। रिजल्ट दस घंटे पहले ही आए हैं तो पता है आपको इम्पैक्ट देखने को मिलेगा मंडे को। लेकिन आपको करना क्या चाहिए, आपको ऐसे बैंकों से टोटली दूर रहना चाहिए। जितना दूरी बना रखेंगे उतना बेहतर रहेगा। ईमानदारी का पैसा है, मेहनत का पैसा है, क्वालिटी बैंक्स में रखिए। कई सारे ऐसे बैंक्स बताए गए हैं आपको जहां पे आपको पैनिक नहीं है, गिरते हैं डजेंट मैटर, लेकिन वो आपको कैपिटल क्रिएट करके देंगे। लेकिन इन बैंकों में रिस्क लेना पैसे को बर्बाद करने से कम नहीं है। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो प्रॉफिट सॉरी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.